हेलो फ्रेंड्स वेलकम यू अल और पीडिय एड्यूकेशन सो फ्रेंड्स विंटर एड्मिशन जा रही है तो उसी के अंदर इंडियन इंसिचूट आफ टेकनोलजी पटना का फॉर्म्स आउट हो चुका है डिरेक्ट पीएच्डी पीएच्डी एंड है एम्टेक बाई रिसर्च ओके जिसको आप MSR भी बोल देते हो सो पीएच्डी एडवर्टाइजमेंट हम लोग देख लिखते हैं कि उसमें क्या क्या है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्प्रिंग समेस्टर है डैट इस विंटर एडमिशन उसके लिए है तो कौन- अगर हम लोग इंसिचूट फेलोशिप की बात करें तो उसके अंदर क्या आपका बीटेक होना चाहिए विद वैलेट गेट स्कोर ओके नौ नव नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं देट मिनीमम इलिजिबिलिटी क्राइटिरिया फॉर अगर बीटेक आपके पास है अग पीएचडी इन इंजिनरिंग करने के लिए केंडिट हैविंग एंटेक डिगरी इन इंजिनरिंग एंट टेकनोलजी तो 6.5 cgp होना चाहिए एंड अगर आप बीटेक के बाद देट इस डिरेक्ट पीएचडी में अप्लाई कर रहे हो देन आपका 75% मार्क्स और 8 cpi होना चाहिए ओके एंड जो भी government of India के rules है उसके recording आपको basically relaxation मिलेगा ओके एंड अगर आपने IIT से 8 cgpa के साथ किया है देन आपका direct admission होगा return test के without ओके financial sport आपको पता है at least आपको 31,000 पर मन्त मिलने वाला है financial sport and application fees कितना इसके अंदर 300 for general OBC and EWS male candidates and for remaining category it is 150 okay now last date and starting date यहाँ पर 17th 10 2020 को form out हुए थे and 4th 11 2020 that is 4th November को इसका last date है अब बात कर लेते हैं हम लोग next जो emtech by research है उसका advertisement तो यह कुछ departments के अंदर है chemical and biochemical के अंदर computer science के अंदर electrical के अंदर civil and environment engineering के अंदर तो इसके अंदर forms out हुए हैं तीन category के अंदर project staff, sponsored candidate and part-time तो sponsored का आप यहाँ पर details देख सकते हो project staff का देख सकते हो and part-time candidate का उसके लिए minimum eligibility criteria क्या है उसका भी आपको यहाँ पर detail given है that is minimum 60% आपके पास होना चाहिए अगर आप देखोगे यहाँ पर जो part-time category है उसमें financial support अबेलेबल नहीं है sponsored category के अंदर भी नहीं है and project staff की बात करें assistantship may be provided to the student in project staff category as per the norms of the project funding agency okay and application process क्या है आपके पास यहाँ पर 300 rupees and 150 same है and इस link के उपर जाके आप apply कर सकते हो okay यह पूरा details वगएर इसका given है अगर आप कोई भी problem आती है तो यहाँ पर given number and email id के उपर आप contact कर सकते हो तो friends इस page का link आपको description में मिल जाएगा you can check in the description and also अगर आप your PDA consultancy लेना चाहते है जो कि paid है then you can fill the google form और you can contact at the given number thank you very much friends we will meet in the next video thank you very much